Hello students, आज हम लोग circle के ऊपर एक problem कहने जा रहे हैं Question आपका board पर इस तरह से लिखा हुआ है Find the equation of the circle having 1,-2 as its center and passing through the point of intersection 3x plus y equal to 14 and 2x plus 5y equal to 18 यहाँ पर हमें find the equation of the circle circle का equation find करना है circle का क्या find करना है equation find करना है हमें क्या-ک्या दिया हुआ है given data क्या-क्या है center दिया हुआ है और center दिया हुआ है point of intersection equation के रुप में दिया है तो माल लीजिए एक circle हो गया सबसे पहले एक circle हो गया यह आपका circle हो गया सरकल को जो है तो अच्छा सब्सक्राइब कर लेते हैं यह जो है आपका सरकल होगा ठीक है अभी सरकल में जो है सेंटर दिया हुआ है को पढ़ेंगे find the equation of the circle having one comma two one comma minus two as its center यानि कि center दिया हुआ है one comma minus two one comma minus two and passing and passing through the point of intersection यह जो point of intersection है माल लजिए यहां पर point of intersection है तो यहां पर जो है यहां का point नहीं दिया हुआ है यहां का point नहीं दिया हुआ है equation दिया हुआ है यहां पर 2 equation दिया ऑओ तो 2 equation को solve करके हम यहां का point निकाल सकते हैं तो म00 लिजे हम वहां का point केसे निकालेंगे point of intersection को point of question निकालेंगे तो दो equation दिया हुआ है 3x plus 4 3x plus y equal to 14 3x plus y equal to 14 and 2x plus 5y equal to 18 यह दोनों equation को हमें solve करके हमें जो है x और y का value निकालेंगे अधार जो है यहां पर जो point दिया हुआ है equation के रूप में यहां का जो हम value निकाल सकते हैं तो सबसे पहले यह दोनों equation को हम कैसे solve करेंगे तो equation 1 को हम क्या करेंगे हम जो हैenth class में पाड़ चुके है इसको हम लोगभ क्या करेंगे इसको अगर हमको cancel करना है तो इसको 2 से multiply कर देए इसको 3 मेल्टीप्लाय कर दे तो हो जाएगा इसको हम और यह हो जाएगा आपका 66 plus 15 y equal to 18 24 यह हो जाएगा 54 अब हम क्या करेंगे sign को change करेंगे तो यह हो जाएगा minus यह हो जाएगा minus तो दोनों को हम लोग क्या करेंगे यह दोनों जो है cancel हो जाएगा अब देखें माइनस 15 में से 2 जागा तो माइनस 13 Y माइनस 13 Y अब जो है इस में से माइनस 54 में से 28 जागा तो कितना बचेगा तो माइनस 26 माइनस 26 अब जो है माइनस माइनस कैंसल हो जागा तो आपका Y equal to answer आ जागा Y equal to Y equal to 2 आ गया Y equal to 2 आ गया अब जो है y equal to 2 आगया तो हम x का value जो है किसी भी equation में रखके हम equation को हम निकाल सकते हैं तो equation 1 में हम करेंगे from equation 1 from equation number 1 equation number 1 से हम करेंगे तो 3x plus y लिखा हुआ है तो y का value कितना है 2 equal to equal to 14 equal to 14 है चलिए तो 3x equal to कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा तो x equal to कितना हो जाएगा तो 4 आजाएगा x equal to कितना आगया 4 आगया यानि कि यहां का point हम निकाल चुके हैं जो मेरा intersection है point of intersection मेरा निकाल चुका तो कितना निकला x का value 4 आया और y का value 2 आया तो 4,2 हम लोग का value जो है निकाल चुका है 4,2 ध्यान से दिखिए question को हमने बनाया question दिया हुआ है find the equation of the circle having one comma minus two its center center जो है निकला हुआ है and passing through the point of intersection 3x plus y equal to 14 2x plus 5y equal to 18 हमें जो है यहां का equation दिया हुआ था तो इस equation से जो है हम जो है point निकाल दिये दोनों का value निकाल चुके हैं अब हम जो है क्या करेंगे आगे का process हम करेंगे तो आगे का process हम कैसे करेंगे तो ध्यान दीजिए हमें जो है equation निकालना है circle of circle of equation निकालना है circle का क्या निकालना है equation निकालना है तो circle का equation निकालने के लिए हमें radius पता होना चाहिए circle का equation निकालने के लिए हमें जो है radius पता पर होना चाहिए तो रेडियस क्या है रेडियस जो है यहां से यहां का डिस्टेंस निकले हैं तो radius क्या कैसे निकलेगा तो radius of the circle equal to radius of the circle इकुवल टू distance between the two point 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 ध्यान दिजिए हमें जो है radius निकालना है तो radius कैसे निकलेगा radius निकालने के लिए यह दोनों के बीच का जो distance formula है उसको हम लोग अपलाए करके हम यहां से radius निकाल सकते हैं यह दोनों के बीच में जो distance formula है उसको हम अपलाए करके हम radius निकाल सकते हैं तो माल लिजिए यहां का point हो गया x1 y1 यहां का point को हम लोग center को माल लिए x1 y1 और यहां का जो point है उसको मान लिए x2 y2 x2 y2 अब हम जो है distance formula लगाएंगे तो distance formula r equal to क्या होता है तो distance formula r equal to होता है root under x1 minus x2 minus x1 का all square plus y2 minus y1 का all square यह जो है आपका distance formula है distance formula क्या होता है x2 x2 minus x1 का all square plus y2 minus y1 का all square तो हमने जो है formula लिख दिया है अब देखिए अब हम जो है r equal to r equal to root under x2 x2 कितना है तो x2 मेरा है 4 यहाँ पर जो है यह हो गया x2 इसको हम x2 मान लेंगे y2 मान लेंगे और इसको हम लोग x1 मान लेंगे और y1 मान लेंगे चलिए तो x2 x2 है मेरा 4 तो 4 minus x1 x1 कितना है 1 का all square plus y2 कितना है तो y2 मेरा है 2 minus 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 है तो यह दुने क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा all square तो यहां से जो हम radius निकाल चुके हैं तो r equal to क्या हो जाएगा root under r equal to root under 4 मेंचे 1 यहां तो जाएगा 3 का square 9 plus 2 plus 2 4 4 का square 16 तो r equal to यहां निकल गया root under 25 का value हो गया तो मेरा यहां का रेडियस भी निकल चुका है और का वेलू हम निकाल चुके हैं चलिए हम आगे का प्रोसेस करेंगे अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं स्क्रीन सोट लेना चाहते हैं अब जो है हम रेडियस निकाल चुके हैं अब हम आगे का प्रोसेस करेंगे चलिए तो हमें फाइंड करना है equation of the circle equation of the circle equation of the circle का formula क्या होता है अगर आप जो है introduction of circle का video नहीं देखे हैं तो आप जहें उस video को देख सकते हैं वहां पर जो है साफ रिती से जो है बहुत ही अच्छा formula को बताया गया है सुजी सर के द्वारा आप जो वीडियो को देख सकते हैं ताकि जहें आप जहें आपको जहें प्रोब्लम को बनाने में किसी परकार का दिकत नहीं हो सेकेंड में हमें क्या करना है equation of the circle हमें निकालना है जो में जो मुद्दा है equation of the circle का formula क्या होता है तो equation of the circle का formula होता है R square equal to X minus alpha का all square plus Y minus beta का all square तो यहां पर X और Y जो है वो उसी तरह से रहेगा यहां जो है एकस और Y जो है unknown quantity वो जो है उसी तरह से रहेगा अब जो है alpha और beta क्या है तो alpha और beta जो है center को हम लोग बोलते हैं जो center का value है वही जो है alpha और beta होगा तो alpha equal to 1 और beta equal to minus 2 यहाँ जो है alpha जो है center का value होता है उसी को हम लोग alpha और beta मांगते हैं तो alpha equal to 1 beta equal to minus 2 और R कितना है तो R equal to 5 हम लोग निकाल चुके थे तो आब हम बेलू को रखेंगे तो R square तो 5 का square X minus alpha कितना है तो alpha 1 है तो X minus 1 का whole square plus Y कितना है तो Y को unknown quantity है So Y unknown quantity है X भी unknown quantity है तो उसको उसी तरह से छोड़ देंगे बीता, तो minus 2 है, तो minus minus यहां हो जाएगा, plus को all square. क्या हो जाएगा, all square, अब जो है हम लोग करेंगे, तो यह हो जाएगा 25, x minus 1 को all square, x square minus 2x plus 1, x square minus 2x plus 1, चलिए, y plus 2 को all square, तो y square plus 4y, 4y plus 4, 6y plus 4, चलिए अब हम क्या करेंगे अब जो है जो इधर है उसको हम लोग उस साड में ले जाएंगे तो इसको किस तरह से लिख सकते हैं X square plus Y square plus 2X plus 4Y plus यहां देखिये जो हम जो है power के अंशा लिख रहे हैं X square plus Y square plus 2X 2X के साथ जहें माइनस है तो यहां पर माइनस लिखेंगे प्लस 4Y यहाँ पर माइनस 4 है और प्लस 1 है तो यह कितना हो जाएगा 5 अब इस 25 को जब उस साट में ले जाएंगे तो क्या होगा तो यह हो जाएगा यहाँ पर हम एक और step ले जाते हैं प्लस 4Y प्लस 5 एक्वाल टू 25 अब जो है मेरा फाइनल अंसर क्या हो जाएगा मेरा फाइनल अंसर यहाँ से निकल जाएगा equation of the circle इक्वेशन अब दे सार्कल इक्वाल टू x स्कुार प्लस y स्कुार माइनस 2x प्लस 4y प्लस 4y यह 25 जो है उस साट में जाएगा तो माइनस हो जाएगा तो यह कितना हो जाएगा माइनस 20 इक्वाल टू 0 यही जो है मेरा अंसर हो जाएगा इस question में हमें निकालना था equation of the circle जो कि हम यह निकाल चुके हैं यही आपका अंसर हो जाएगा अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद